देखिए साहब, इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे यूपी polytechnic 2nd semester के स्टूडेंट्स के लिए applied mathematics में समाकलन में मोस्ट इम्पॉर्टेंट चैप्टर खंडशः समाकलन के बारे में, यानी कि इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स के बारे में। एंड आज इसके बेसिक कुछ कॉन्सेप्ट को समझेंगे, इसके महत्वपूर्ण सूत्र को समझेंगे और साथ ही साथ दो ऐसे क्वेश्चंस लगाएंगे जो कि बेसिक लेवल के हैं। अगर आपको खंडशः समाकलन बिल्कुल भी नहीं आता है सो ये वीडियो आपके लिए बेहद ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड अगर आपको आता भी है तो अगर आप रिवाइज करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। फिलहाल आज का ये जो समाकलन का हमारा वीडियो है ये समाकलन का Part-6 है। इससे पहले हमने समाकलन के ऊपर 5 वीडियो अपलोड कर दिया है, तो अगर आप नहीं देखे हैं तो यूपी polytechnic 2nd semester का प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। इस वीडियो में हम खंडशः समाकलन से रिलेटेड कुछ कॉन्सेप्ट को समझेंगे। सबसे पहले खंडशः समाकलन इसे कहते हैं, यानी कि इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स कहते हैं। इसका कंसेप्ट क्या है, आइए समझते हैं। देखिए, अगर दो फलन गुणनफल में है, गुणा के रूप में है, तो उसका समाकलन हम खंडशः समाकलन से कहते हैं। माना अगर पहला फलन जो दिया है हमारा वो एफ वन एक्स है, ठीक है, और दूसरा फलन एफ टू एक्स है, दोनों गुणा के रूप में है, गुणन के रूप में है, ठीक है, और इसका हमको समाकलन करना है। कैसे करेंगे? अब हम इसको समाकलन करने के लिए लिखेंगे कि integration F one x into F two x D x, ठीक है। इसमें हम क्या करते हैं कि पहले फलन को ऐसे ही रख देते हैं, पहला फलन गुणे दूसरे फलन का समाकलन, ठीक है, माइनस के साथ समाकलन का चिन्ह लगा देते हैं और ब्रैकेट में जो पहला फलन हमने माना था उसका अवकलन और गुणा के साथ दूसरे फलन का समाकलन, और इस ब्रैकेट के अंदर जितनी भी चीज़ें हैं उसको सॉल्व करके पूरे का समाकलन। अर्थात अगर सिंपल भाषा में कहें तो दो फलनों के गुणन का समाकलन अगर निकालना है तो प्रथम फलन गुणे द्वितीय फलन का समाकलन माइनस के साथ ब्रैकेट के अंदर प्रथम फलन का अवकल गुणांक गुणे दूसरे फलन का समाकलन और ब्रैकेट क्लोज पूरे का समाकलन। अगर आप क्वेश्चन को समझेंगे ना तो ये सारा कंसेप्ट आपको क्लियर हो जाएगा। सो यहाँ पे चिंता मत कीजिए, अभी मैं आपको एक क्वेश्चन के जरिए चीज़ों को एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अगर आपको यहाँ समझ में नहीं आता कोई बात नहीं, हम क्वेश्चन के द्वारा आपको समझा देंगे। इसके अंतर्गत कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज हैं जो कि तीन इंपॉर्टेंट फार्मूला हैं जो कि यूज होंगे 5 नंबर के क्वेश्चन के लिए, सो इन्हें याद रखिएगा ज़रूर। देखिए, मैं आपको याद करने का तरीका भी बता रहा हूं कि integration under root A square minus x square d x एक फॉर्मूला आएगा। अब ए की जगह पे आपका 9 हो सकता है, 4 हो सकता है, कोई भी अंक हो सकता है, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो integration under root A square minus x square d x का फॉर्मूला होता है वन अपॉन टू और ब्रैकेट के अंदर एक्स और फिर यही वाला part under root a square minus x square plus के साथ ए स्क्वायर बाई टू। और एक बात आप ध्यान रखिए, one upon under root one minus x square होता है sine square, sine inverse x होता है ना, सो इसको आप ध्यान रखिए, ये जब भी आपको ध्यान दिलाएगा आपको साइन इनवर्स के रूप में, तो जब भी a inverse a square minus x square under root में रहेगा तो यहाँ पे sine inverse x by a हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको याद करने के लिए सिर्फ और सिर्फ मैंने बताई। तो इसको कैसे याद कर सकते हैं, वन अपॉन टू बाहर है और ब्रैकेट के अंदर x under root a square minus x square plus a square और sine inverse x by a bracket close plus c. तो ये चीज़ है, ये एक फॉर्मूला है जो कि बेहद इंपॉर्टेंट है। दूसरा फॉर्मूला आपका ये है कि integration under root a square plus x square d x. तो इसके लिए भी आप कई बार स्टूडेंट कुछ इस तरीके से भी याद करते हैं कि एक्स बाई टू यानी कि दो का गुणा अंदर कर देते हैं, लेकिन अगर आप नहीं करेंगे फिर भी ठीक है। तो हम वन अपॉइंट टू को बाहर ले लेते हैं और ब्रैकेट के अंदर एक्स और फिर ये वाला पार्ट यानी कि under root a square plus x square, फिर प्लस के साथ ए स्क्वायर, ठीक है। और जब यहाँ पे a square plus x square रहेगा ना, तो यहाँ पे लॉग एक्स और plus under root a square plus x square bracket close plus c. तो ये चीज़ आप ध्यान रखिए। फिर यहाँ पे अगर integration under root a x square minus a square है, ठीक है, तो उसके लिए हम करेंगे वन अपॉन टू बाहर हो जाएगा और ब्रैकेट के अंदर x under root x square minus a square, फिर माइनस के साथ a square log x plus under root x square minus a square plus c. अगर फिर भी आपको याद नहीं होता है तो चार से पाँच बार आप जो है वो कुछ समय समय दे के, यानी कि आधे घंटे पे बीस मिनट पे लिख दीजिए, आपको याद हो जाएगा। दो तीन दिन ऐसा करेंगे तो आपको ये फॉर्मूला याद हो जाएगा, ठीक है। मुझे भी शुरू में नहीं याद हो रहा था, लेकिन मैंने कुछ मेहनत किया, जैसे कि ट्वेल्थ क्लास में ये पढ़ना है तो ट्वेल्थ क्लास से ही हमें ये चीज़ पता है, ठीक है। तो कुछ प्रैक्टिस की ज़रूरत है। अब आइए कुछ चीज़ें बताते हैं कि खंडशः समाकलन हम कैसे करते हैं। देखिए यहाँ पे integration log x dx का समाकलन करना है, तो log x dx को हम कुछ इस तरीके से भी लिख सकते हैं कि log x into one into d x. अब बात आती है कि log x को हम पहला फलन माने या फिर वन इंटू डी एक्स को पहला फलन माने। तो इसके लिए एक रूल है कि I L A T E, I let, ठीक है, यानी कि जो पहले संतुष्ट करेगा उसको हम प्रथम फलन मानते हैं। आई से आपका हो गया इनवर्स, एल से हो गया लॉगरिथम यानी कि लघुगणक, ए से हो गया आपका एल्जेब्रिक यानी कि बीजगणितीय, और टी से आपका हो गया ट्रिग्नोमेट्रिक और ई से आपका हो गया एक्सपोनेंशियल यानी कि e to the power x वाला, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। तो I L A T E से पहले हम संतुष्ट कराएंगे, ठीक है ना। तो इसमें लॉग एक्स पहले आ रहा है इन्वर्स, ठीक है, आई आ रहा है, तो इन्वर्स वाला कोई भी फलन इसमें नहीं दिखाई दे रहा है आपको, दिखाई दे रहा है? बिल्कुल नहीं। तो इन्वर्स वाला कोई भी हमारा इसमें फलन नहीं है। तो उसके बाद क्या है, लॉग, लॉग वाला कोई फलन है तो लॉग वाला है, तो इसको हम पहला फलन मानेंगे, यानी कि हमको पता चल गया कि लॉग एक्स को हमको पहला फलन मानना है। तो इस लॉग एक्स को जो भी आप पहला फलन मानेंगे उसको इंटीग्रेशन से बाहर निकाल लेंगे, ठीक है। तो हमने यहाँ पे लिख दिया लॉग एक्स और इनटू, और बचा क्या, अब बचा हमारा वन इंटू डी एक्स। तो दूसरे फलन का समाकलन, तो इंटीग्रेशन हमने डी एक्स लिख दिया, वन इंटू डी एक्स लिख दिया। फिर माइनस के साथ मैंने आपको बताया था कि इंटीग्रेशन का चिन्ह, तो माइनस के साथ इंटीग्रेशन का चिन्ह हमने लिख दिया। फिर ब्रैकेट के अंदर पहला फलन जो आपने माना था ना उसका अवकल गुणांक, तो लॉग एक्स का अवकलन होता है वन अपॉन एक्स होता है ना, तो इसको हम लिख देंगे d by d x into log x. पहले हम फॉर्मूले के द्वारा ही लिखते हैं, डायरेक्ट करने से कोई फ़ायदा नहीं है, आपको चीज़ों को समझानी है, ठीक है। तो यानी कि पहले फलन का अवकल गुणांक, तो पहले फलन का अवकल गुणांक हमने कर दिया, फिर दूसरे फलन का समाकलन, तो दूसरे फलन का हमने समाकलन कर दिया और ब्रैकेट क्लोज कर दिया। और ये इंटीग्रेशन का चिन्ह ये प्रदर्शित करता है कि ये ब्रैकेट के अंदर जितनी भी चीज़ें हैं ये पूरे का समाकलन है, ठीक है। तो ये चीज़ बस आप ध्यान रखेंगे। अब देखिए, अब लॉग एक्स चुकी है तो लॉग एक्स हमने ऐसे लिख दिया, और integration one into d x होता है एक्स, क्योंकि इंटीग्रेशन डी एक्स बराबर होता है एक्स, मैंने आपको बताया था। तो इस तरीके से हमारा एक्स आ गया। उसके बाद से माइनस के साथ ये इंटीग्रेशन है, यहाँ पे ज़रा देखिएगा ये क्या है, ये है एक्स और ये क्या है, ये है one upon x. Log x का अवकल गुणांक होता है एक बटा एक्स और गुणा इंटीग्रेशन डी एक्स होता है एक्स। अब एक्स से एक्स कट जाएगा तो केवल क्या बचेगा, वन बचेगा ना, ठीक है, वन बचेगा। तो अगर हम, और बाहर हमारा इंटीग्रेशन है तो integration one into d x अगर करेंगे तो हमारा क्या आएगा, केवल आएगा एक्स आएगा। तो इसी तरीके से हमने यहाँ पे one upon x into x लिख दिया। अब ये एक्स से एक्स कट जाएगा तो integration one into d x हो जाएगा। तो हमने यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में यही किया है कि एक्स लॉग एक्स, तो एक्स लॉग एक्स माइनस के साथ इंटीग्रेशन डी एक्स, चूंकि एक्स और एक्स कट गया है तो इंटीग्रेशन डी एक्स, तो इसे जब सॉल्व करेंगे तो क्या करेंगे हमारा एक्स लॉग एक्स, तो एक्स लॉग एक्स हमने लिख दिया और इंटीग्रेशन डी एक्स होता है एक्स, और चूंकि माइनस का साइन है तो माइनस एक्स हम लिख देंगे और प्लस के साथ सी क्योंकि इंटीग्रेशन हट रहा है। तो इस तरीके से हम जो है वो खंडशः समाकलन करते हैं।
केवल आपको ये देखना है कि आई लेट वाले फॉर्मूले से, आई लेट वाला कॉन्सेप्ट से कौन सा फलन को हम प्रथम फलन मानेंगे। फिर यहाँ पे हम लिखते हैं इस क्वेश्चन, दूसरे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए I L A T E, I late. सबसे पहले इनवर्स, तो इनवर्स का कोई भी चीज़ इसमें है नहीं है। फिर एल, एल यानी कि लॉगरिथम, तो लॉगरिथम का भी कोई फंक्शन इसमें है? बिल्कुल नहीं है। फिर आपका है ए यानी कि एल्जेब्रिक, तो एल्जेब्रिक का कोई फंक्शन है? बिल्कुल, यहाँ पे a to the power x है। तो ये जो चीज़ें हैं वो आपको बहुत अच्छे से समझनी चाहिए। और ई जो है यानी कि e to the power x जो है वो भी है, लेकिन वो लास्ट की चीज़ है। तो पहले हमारा ए आ रहा है यानी कि a to the power x आ रहा है, तो प्रथम फलन हम a to the power x को मानेंगे। तो इस तरीके से हम प्रथम फलन का चूज करते हैं। तो हमने प्रथम फलन को पहले लिख दिया, फिर दूसरे फलन का समाकलन यानी कि दूसरा फलन हमारा e to the power x ही तो हुआ, तो e to the power x का हमने समाकलन कर दिया। फिर माइनस के साथ इंटीग्रेशन और ब्रैकेट के अंदर जो प्रथम फलन माने हैं उसका अवकल गुणांक तो d by d x into a to the power x और इंटू फिर दूसरे फलन का समाकलन तो into integration e to the power x d x और होल को डी एक्स यानी कि पूरे का समाकलन। ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अब ये e to the power x का समाकलन होता है केवल e to the power x और e to the power x पहले से है तो a to the power x into e to the power x हमने लिख दिया। फिर माइनस के साथ इंटीग्रेशन, अब ये ब्रैकेट के अंदर वाला पार्ट हम सॉल्व करते हैं। A to the power x का अवकल गुणांक होता है a to the power x log a और बेस ई, तो हमने ये चीज़ लिख दिया। ठीक है, और integration e to the power x का होता है समाकलन e to the power x, तो e to the power x हमने लिख दिया और ब्रैकेट क्लोज डी एक्स और प्लस सी। अब चूंकि करते क्या है, हम इसका समाकलन करके देखते हैं कि क्या होने वाला है। तो ये जितना पार्ट है, ठीक है ना, ये इसमें आप देखिए लॉग ए और बेस ई ये x से स्वतंत्र पद है, तो यानी कि ये अचर है, तो अचर है तो हम समाकलन के बाहर इसे कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे a to the power x e to the power x minus के साथ लॉग ए बेस ई, चूंकि अचर है तो हमने बाहर निकाल लिया, और integration a to the power x e to the power x d x और प्लस के साथ सी हमने लिख दिया। ठीक है, अब ज़रा देखिए इसको, हमने integration a to the power x e to the power x को पहले ही आई मान रखा है, तो हम इसकी जगह पे क्या लिख सकते हैं, आई लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पे पहले से मान रखा है। इसको आप ना हो तो समीकरण नंबर एक मान लीजिए। ठीक है, तो हम इसकी जगह पे आई लिख दिए। ठीक है, तो इतने की जगह पे हमने यहाँ पे आई लिख दिया, तो हम लिख देंगे आई बराबर, अब इस, ये आई चलता आ रहा है पहले से, ठीक है, क्योंकि इसी को तो हम सॉल्व कर रहे हैं, तो इसको हम आई मान लेंगे। तो आई बराबर a to the power x e to the power x minus log a base e into I plus c. तो ये चीज़ आपको आ, समझ में आ गई। अब इसको क्या करेंगे, क्या यहाँ पे देखिए, अब हो सके तो हम इसको जो है वो इधर पक्षांतर कर देंगे, तो इधर पक्षांतर कर देंगे तो हमारा हो जाएगा क्या, और कॉमन ले लेंगे, तो आई अगर हम कॉमन ले लेते हैं तो हमारा यहाँ से अगर आई कॉमन लेंगे तो हमारा बचेगा एक, तो वन प्लस लॉग ए और बेस ई, ठीक है, और बराबर के साथ हमारा हो जाएगा a to the power x e to the power x plus c. तो ये भी हमारा आंसर हो सकता है, ठीक है, या फिर हम इसको आई को रख के और इतने पार्ट को इधर भेज भी सकते हैं। तो अगर हमारा दो नंबर का क्वेश्चन है तो हम इतना ही करके छोड़ सकते हैं, ठीक है। तो आशा करते हैं कि ये दोनों क्वेश्चन हमने अच्छे तरीके से आपको बताया है। कोई भी चीज़ का खंडशः समाकलन करना है तो आपको आई लेट वाला फॉर्मूला ध्यान रखना होगा। अब मैं एक आपको जो है वो क्वेश्चन दे रहा हूँ जिससे आपका जो है वो खंडशः समाकलन के द्वारा सॉल्व करना है। आप एक्स स्क्वायर लॉग एक्स का जो है वो डी एक्स का समाकलन कीजिए खंडशः समाकलन के द्वारा, ठीक है। ये पहला हमने आपको क्वेश्चन दिया है, इसे सॉल्व करके हमें कमेंट में बताइए कि क्या आपसे सॉल्व हो जा रहा है खंडशः समाकलन या नहीं, ठीक है। तो ये चीज़ें थी जो कि बेसिक लेवल से मैंने आपको इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स बताया। अब आने वाले सभी पार्ट्स के अंतर्गत थोड़ा एडवांस लेवल लेके चला जाएगा, जो कि आपके सेमेस्टर एग्जाम में जितने टाइप के क्वेश्चन खंड से समाकलन से पूछे जाते हैं। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिए, अपना ध्यान रखिए और इस वीडियो को ज़रा शेयर ज़रूर कर दीजिए और अपने दोस्तों को बता दीजिए कि Pandey ji Technical चैनल पे आपकी क्लासेस शुरू हो चुकी हैं, ठीक है। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा।